नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज हम बात करेंगे कक्षा 7 की दूर्वा की हिंदी की पाठ्यपुस्तक में चौदहवें पाठ की, जिसका शीर्षक है पानी और धूप। इसे सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने लिखा है। तो चलिए पढ़ते हैं। पहली पंक्ति में लिखा है, अभी अभी थी धूप, बरसने लगा कहाँ से यह पानी, किसने फोड़ घड़े बादल के की है इतनी शैतानी। भाई वाह बच्चों, आपको तो पता ही है कि कई बार ऐसा होता है कि हम जो हैं किसी चीज़ को समझाने के लिए उसकी तुलना दूसरी चीज़ों से किया करते हैं। अब जो चीज़ें हमें पता है उन्हीं का तो हम उदाहरण लेंगे, है ना। तो इस कविता में ऐसी ही एक कल्पना की गई है कि एक बच्ची जो है वो अपनी माँ से कह रही है कि जब बारिश हो रही है, बिजलियाँ कड़क रही हैं, है ना, तो फिर क्या हो रहा है, तो जो कुछ भी घटनाएँ घट रही हैं उसको वह अपनी अपनी समझ के आधार पर अपनी माँ से कहती है। कह रही है, अभी अभी तो धूप थी और अचानक से देखो यह पान यह जो पानी है यह कहाँ से बरसने लगा। आखिर वह कौन है जिसने ये जो बादल है इनके घड़ों को फोड़ दिया है और इतनी शैतानी कर दी है कि पानी गिरने लगा, पूरे घड़े फूट गए। है ना मज़ेदार पंक्तियाँ। इसके बाद में अगली पंक्ति में लिखा है, सूरज ने क्यों बंद कर लिया अपने घर का दरवाज़ा, उसकी माँ ने भी क्या उसको बुला लिया कहकर आजा। और जैसे आप जानते हैं कि अक्सर जो माएँ हैं वो अपने बच्चों को बुलाती है ना कि चलो बेटा बहुत देर हो गई, अब घर में आ जाओ, और दरवाज़ा फिर लगा देती हैं, है ना। तो ऐसे ही बच्ची कह रही है कि आखिर सूरज ने क्यों बंद कर लिया ये अपने घर का दरवाज़ा, क्या उसकी माँ ने उसको भी आजा कहकर के बुला लिया है। अगली पंक्ति में लिखा है, जोर जोर से गरज रहे हैं बादल हैं किसके काका, किसको डांट रहे हैं, किसने कहना नहीं सुना माँ का। और जैसे हम अपनी माँ का कहना नहीं सुनते तो जो अक्सर हमारे घर के बड़े होते हैं, जैसे कि काका चाचा कह लीजिए, वो क्या करते हैं, हमें डांट लगाते हैं ना कि अरे क्यों नहीं बात मान रहे हो मम्मी की, है ना। तो वैसे ही बच्ची कह रही है कि ये जो बादल हैं ये भला किसके काका हैं जो इतनी ज़ोर ज़ोर से गरज रहे हैं, मानो किसी को डांट रहे हो जिसने अपनी माँ का शायद कहना नहीं सुना है। इसके बाद में आगे लिखती हैं कि बिजली के आंगन में अम्मा चलती है कितनी तलवार, कैसी चमक रही है फिर भी क्यों खाली जाते हैं वार। और यहाँ पर जो है बच्ची माँ से कहती है कि ये जो बिजली कड़क रही है ऐसा लग रहा है जैसे बिजली के आंगन में तलवार चल रही हो, उसकी चमक को देख करके कितनी चमक रही है, लेकिन फिर भी सारे के सार तो सारे वार तो खाली जा रहे हैं। इसके बाद अगली पंक्तियों में लिखा है बच्चों कि क्या अब तक तलवार चलाना मावे सीख नहीं पाए, इसलिए क्या आज सीखने आसमान पर हैं आए? और क्या हुआ माँ कि क्या अब तक वो तलवार चलाना नहीं सीखे? शायद इसीलिए आज सीखने के लिए कि तलवार कैसे चलाते हैं आसमान पर आ गए हैं। अगली पंक्तियों में बच्ची माँ से कहती है कि एक बार भी माँ यदि मुझको बिजली के घर जाने दो, उसके बच्चों को तलवार चलाना सिखलाने दो। और माँ से बच्ची कह रही है कि यदि एक बार वो उसे बिजली के घर जाने देगी तो बच्ची क्या करेगी, जाएगी बिजली के घर यानी आसमान में, और फिर उनके बच्चों को तलवार चलाना सिखला देगी। अब देखिए ये चित्र को ध्यान से देखिए जो यहाँ पर बनाए गए हैं बच्चों। आगे देखिए क्या लिखा है, खुश होकर तब बिजली देगी मुझे चमकती सी तलवार, तब माँ कोई कर न सकेगा अपने ऊपर अत्याचार। और यहाँ पर बच्ची बच्ची जो है वो माँ से कहती है कि खुश हो जाएगी बिजली जब मैं उसके बच्चों को क्या सिखा दूंगी, तलवार चलाना। और फिर ये होगा कि वो जो बिजली है वो खुश होकर के मुझे क्या दे देगी, एक चमकती हुई तलवार दे देगी। और फिर माँ को वो निश्चिंत हो जाओ तुम, क्योंकि अब अपने ऊपर कोई भी अत्याचार नहीं कर पाएगा। आगे लिखा है बच्चों कि पुलिसमैन अपने काका को फिर न पकड़ने आएंगे, देखेंगे तलवार दूर से ही वे सब डर जाएंगे। और फिर बच्ची कहती है कि जो अपने काका है उनको फिर पुलिस वाले पकड़ने नहीं आएंगे और तलवार को दूर से ही देख के सब डर जाएंगे। तो अगर चाहती हो माँ काका जाएं अब ना जेल खाना, तो फिर बिजली के घर मुझको तुम जल्दी से पहुंचाना। काका जेल न जाएंगे अब तुझे मंगा दूंगी तलवार, पर बिजली के घर जाने का अब मत करना कभी विचार। तब माँ उस बच्ची को समझा रही है कि देख बेटी, काका तो अब जेल नहीं जाएंगे, तुझे तलवार भी दिला दूंगी, लेकिन तू बिजली के घर जाने का कभी विचार अब मत करना। ये सुभद्रा कुमारी चौहान जी द्वारा रचित कविता है। इसके कुछ शब्द हैं जिनके शब्दार्थ यहाँ पे दिए हैं, जैसे कि शैतानी। शैतानी का अर्थ होता है बच्चों क्या, शरारत। अत्याचार का अर्थ होता है जुल्म। वार का मतलब होता है चोट करना, प्रहार करना, है ना। और काका का अर्थ है चाचा। चाचा को ही क्या कहा जाता है, काका कहा जाता है। जब कविता समझ ली है तो आइए अभ्यास पर थोड़ी चर्चा कर लें। लिखा है सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा करो। ठीक है, अभी कर देते हैं। जैसे लिखा है सूरज ने बंद कर दिया अपने घर का दरवाज़ा, तो यहाँ पर आ जाएगा सूरत सूरज ने क्यों बंद कर दिया अपने घर का दरवाज़ा। बादल है खालिस्तान काका, तो इसमें आएगा बादल है किसके काका। फिर है बरसने लगा खालिस्तान यह पानी, तो इसमें आएगा बरसने लगा कहाँ से यह पानी। फिर अगली पंक्तियाँ हैं फोड़ घड़े बादल के की है इतनी शैतानी, तो इसमें आएगा क्या, किसने फोड़ घड़े बादल के की है इतनी शैतानी। और इसमें आएगा कि क्यों डांट रहे हैं खालिस्तान कहना नहीं सुना माँ का, तो इसमें क्यों की जगह आएगा किसको डांट रहे हैं, क्या कहना नहीं सुना माँ का। इसके बाद में लिखा है इन पंक्तियों से बारिश के बारे में क्या पता चलता है। जैसे नमूना दिया है सूरज की माँ ने उसको बुला लिया, इसका अर्थ है ऐसा लगता है कि आसमान में सूरज नज़र नहीं आ रहा होगा। तो वैसे ही ये जो क क्रमांक पर वाक्य है कि सूरज ने अपने घर का दरवाज़ा बंद कर लिया, तो इसका मतलब होगा ऐसा लगता है कि सूरज के सामने कुछ बादल आ गए होंगे। अगली पंक्ति है काका किसी को जोर जोर से डांट रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि आसमान में बादल गरज रहे होंगे। फिर है आंगन में तलवार चल रही है, तो ऐसा प्रतीत होता है, लगता है कि आसमान में बादलों के टकराने से बिजली कड़क रही होगी, जिसे देखकर बच्ची माँ से कह रही है कि आंगन में तलवार चल रही है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं बच्चों, और आगे बढ़ते हुए ये रिक्त स्थानों को पूरा करते हैं। जैसे लिखा है तुम वहाँ खालिस्तान जाओ, तो इसमें आ जाएगा मत जाओ। फिर है परीक्षा में खालिस्तान तो रामू फेल हुआ, खालिस्तान ही असलम, तो इसमें ऐसा आ जाएगा कि परीक्षा में ना तो रामू फेल हुआ और ना ही असलम। इसके बाद है मुझे इस प्रश्न का उत्तर खालिस्तान पता, यानी मुझे इस प्रश्न का उत्तर नहीं पता। इसके बाद है माँ ने मुझे छत पर जाने से मना किया, ठीक है, ऐसा यहाँ पर हो जाएगा। फिर आगे लिखा है कविता के अनुसार सूरज को उसकी माँ ने क्यों बुला लिया, है ना। या फिर अगला प्रश्न है बादल काका जोर जोर से क्यों डांट रहे हैं। तो बच्चों देखिए क्या है, जब सांझ हो जाती है, जब शाम का समय हो जाता है तो सूरज जो है वो अस्त हो जाता है। तो इसीलिए बच्ची को ऐसा लगा, बच्ची माँ से कह रही है कि सूरज ने अपनी माँ को, अपनी माँ ने जो है सूरज को शायद लगता है घर पर बुला लिया कि अब देर जो है वो हो गई है ना। ठीक है, आजा, पुकार दिया। तो बच्चों इसी तरह से आप ये प्रश्नों के उत्तर जो हैं इसको कीजिएगा, है ना। बाकी मैंने आपको बता ही दिया है कि किस तरह से आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। कुछ जो भी ये छोटी मोटी एक्सरसाइज होती है जो हमें अध्याय में दी जाती है, इससे क्या होता है बच्चों, इससे ये होता है कि हमें इस बात की खबर हो जाती है, पता चल जाता है कि हमने जो पाठ पढ़ा है, जो अध्याय समझा है, हमें उसकी एक्सरसाइज, उसके जो प्रश्नोत्तर हैं वो कितने समझ में आ रहे हैं। बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपको यह कविता समझ में आई होगी और वीडियो पसंद आया होगा। ऐसा है तो आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, सहपाठियों, परिजनों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी फिर आपसे जल्दी मुलाकात होगी बच्चों अगले नए अध्याय में, अगले नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। और तब तक के लिए, तब तक के लिए बच्चों आप सभी को मेरा नमस्कार।